सब्सक्राइब कीजिए लर्न बेसिक्स को और बैल आकन को दबाईए कुछ नया सीखने के लिए तो फ्रेंट्स एकवा फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Edge में टेक्स्ट और फोटोग्राप कैसे सेव करते हैं Microsoft Edge में एक option होता है collection का जिसकी मदद से आप अपने मन चाहे टेक्स्ट और फोटोग्राप उसमें सेव कर सकते हैं यानि कि उसका collection बना सकते हैं Microsoft Edge पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियो देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस का लिंक दिया है वहां से जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं तो चली शूर करते हैं आज का वीडियो तो देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर Microsoft Edge का पेज ओपन है और यहां पर देखिए हमने आइफिल टावर सर्च किया हुआ है अब यहां पर कुछ images हैं कुछ photographs हैं अगर हमें इसका collection मनाना है यानि कि मन चाहे text और photographs को अलग से save करना है तो उसके लिए मैं क्या करना होगा राइट साइड में देखिए three dots यहां पर मिलना है आपको इस पर क्लिक कर दीजे तो नीचे आपको option मिलता है collection का collection शॉर्ट फॉर्म भी आप देख सकते हैं Ctrl-Shift-Y दबाएंगे तो यह open हो जाएगा जब इस पर क्लिक करेंगे तो right side में देखिए collection का option यहां पर आकर सामने आ गया अब यहां पर हमें क्या करना है start new collection पर क्लिक करना है collection का कोई नाम दे सकते हैं माल लीजे कि हम आइफिल टावर ही लिख देते हैं और बाहर क्लिक करते ही देखिए हो गया अब हमें क्या करना है जैसे माल लीजे कि यहां से यहां तक का text हमें save करना है जिसको हमने select किया उसके बाद इसको पकड़ा और यहां लाके छोड़ दिया तो आप देखेंगे कि यह जो text था वो यहां पर आ करके save हो गया उसी तरीके से image पर चलते हैं और कोई एक image save करके देख लेते हैं माल